आज हम बनाने जा रहे हैं White Saucepasta, जो बच्चों को बहुत ही पसंद आता है और बहुत ही अच्छी रेसिपी है। आप इसे फटाफट तैयार कर सकते हैं, ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगता है। नमस्कार, Rituskitchenkorner में आपका स्वागत है और आज हम बना रहे हैं Whitesaucepasta. तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ हमने एक कढ़ाई ली है, इसे हमने गर्म होने के लिए रख दिया है। गैस के फ्लेम को ऑन कर दिया है। इसके बाद में मैं यहाँ पर घी ऐड करूँगी। घी को हमें अच्छे से पिघलने देना है। इसके बाद में ही हम यहाँ पर अन्य सामग्रियाँ ऐड करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर लहसुन, जिसे हमने बारीक काट लिया है, उसे ऐड कर देते हैं। लाइट ब्राउन होने देना है हमें लहसुन को। जब अच्छे से ये ब्राउन हो जाएगा उसके बाद में ही हम यहाँ पर प्याज ऐड करेंगे। एक प्याज ली है जिसे हमने बारीक टुकड़ों में काट लिया है और इसमें हम ऐड कर देते हैं। प्याज को भी हम लाइट ब्राउन होने तक भूनेंगे। गैस की फ्लेम को हाई ना करें। और आपने अगर मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, ताकि वीडियो अपलोड होती ही इसकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और वीडियो को आप प्लीज़ स्किप करके ना देखें। स्किप करके देखने से बीच में कोई भी स्टेप छूटता है तो आपकी रेसिपी अच्छी नहीं बनेगी, इसलिए प्लीज़ आप वीडियो को पूरा देखें। प्याज हमारी लाइट ब्राउन हो गई है। इसके बाद में हम शिमला मिर्च हैं, उन्हें हम ऐड करेंगे। यहाँ हमने कलरफुल शिमला मिर्च ली है और इन्हें छोटे टुकड़ों में काट लिया है। सबसे पहले ग्रीन, फिर येलो और उसके बाद में हम यहाँ पर लाल शिमला मिर्च ऐड कर देते हैं। मशरूम लिया है, उसे भी हमने बारीक टुकड़ों में काट लिया है, ऐड कर देते हैं। इस तरह से हम शिमला मिर्च के गलने तक इन्हें हम पकाएंगे। स्वीट कॉर्न लिए हैं, इन्हें भी हम यहाँ ऐड कर देते हैं और चम्मच से अच्छे से सभी को भूनेंगे जब तक ये गल नहीं जाते।
यह रेसिपी बच्चे और बड़े सबको बहुत पसंद आती है और बहुत ही जल्दी तैयार हो जाती है। ज़्यादा टाइम इसमें लगता नहीं है। अब हम इसमें जलपिनो ऐड कर देंगे। और चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कंटिन्यूसली हमें इसे चलाते रहना है जब तक ये हल्के से गल नहीं जाते हैं। स्टर फ्राई हमें इन्हें करना है। इसके बाद में मैं यहाँ पर कुछ मसाले भी ऐड कर दूँगी। सब्जियों को हमें अच्छे से भुनना है। जब सब्जियाँ पक जाएंगी उसके बाद में ही हम यहाँ कुछ मसाले ऐड कर रहे हैं, जैसे कि ऑरिगेनो। ऑरिगेनो डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो आप इसे ज़रूर डालें। पास्ते में इसके बिना टेस्ट अच्छा नहीं आएगा, तो आप इसे ज़रूर डालें। ऑरिगेनो को हमने यहाँ अच्छे से मिला दिया है सारी सब्जियों में। इसके बाद ही हम यहाँ पर सब्जियों के अच्छे से गलने के बाद में इन्हें प्लेट में निकाल कर अलग से रख लेंगे और फिर आगे की तैयारियां करेंगे। मैं इसमें नमक ऐड कर देती हूँ। नमक सब्जियों को गलने के लिए बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए हम यहाँ नमक ऐड कर रहे हैं। नमक के साथ साथ मैं यहाँ पर कुछ मात्रा में काली मिर्च पाउडर ऐड करूँगी। इसकी मात्रा आप यहाँ पर कम रखें, क्योंकि हमें ये काली मिर्च बाद में भी जब सॉस बनाएंगे उसमें ऐड करनी है। अब इसे चम्मच की सहायता से अच्छे से मिला लेते हैं सभी सब्जियां और ये जो प्याज हैं ये अच्छे से गल गए हैं। यह रेसिपी बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार इसे आप मेरे बनाए तरीके से ज़रूर बना कर देखें। वास्तव में आपको यह रेसिपी बहुत पसंद आएगी और झटपट तैयार हो जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता नहीं है और बहुत ही आसान विधि से हम यहाँ इसे तैयार कर रहे हैं, ज़्यादा कोई झंझट नहीं है। अब मैं इन सब्जियों को एक प्लेट में निकाल के अलग रख लेती हूँ। साथ में अब हम एक कढ़ाई लेते हैं, इसमें घी ऐड कर देते हैं। मैं अभी कढ़ाई में घी ऐड कर देती हूँ।
इस दौरान गैस की फ्लेम को आप लो रखें, हाई फ्लेम पर ना बनाएं। जब घी पिघल जाएगा उसके बाद में मैं यहाँ पर दो छोटे चम्मच मैदा ऐड कर देती हूँ, क्योंकि हमें वाइट सॉस तैयार करना है। घी में इस मैदा को हमें अच्छे से भूनना है। तो चम्मच की सहायता से इसे हम अच्छे से मिलाएंगे। कोई भी लम्स नहीं रहने चाहिए और अच्छे से मैदा घी के साथ मिल जानी चाहिए। एक से दो मिनट के बीच में ये अच्छे से मिक्स हो जाएगी और मैदा अच्छे से भुन जाएगी। उसके बाद में ही हम यहाँ पर दूध ऐड करेंगे। अब मैं यहाँ पर इसमें एक कप दूध लिया है, उसे ऐड कर देती हूँ। हमें दूध को एकदम से नहीं डालना है, पहले थोड़ा सा दूध ऐड करना है, उसके बाद में चलाना है। इसके बाद में फिर दूध ऐड करना है और इस तरह से धीरे धीरे हमें एक बार दूध ऐड करना है और फिर चम्मच से इसे अच्छे से चलाना है ताकि कोई भी लम्स इसमें ना रहें। हमारा जो सॉस है वो एक स्मूथ तैयार हो। देखिए बहुत ही स्मूथ सा सॉस तैयार हुआ है और कंटिन्यूस अब हम इसे चम्मच की सहायता से चलाते जाएंगे। मैं ये काम लो फ्लेम पर कर रही हूँ, हाई फ्लेम पर आप इसे ना करें, नहीं तो आपकी रेसिपी बिगड़ सकती है। इसलिए धीरे धीरे लो फ्लेम पर हम इस तरह से इन्हें कंटिन्यूस चलाते जाएंगे। अब मैं यहाँ पर कुछ सामग्रियाँ हैं जिन्हें ऐड कर देती हूँ। सबसे पहले अब हम यहाँ पर चीज़ ऐड करेंगे। मैंने यहाँ दो स्लाइस ली हैं चीज़ की, जिन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में डालकर मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ ताकि हमारी ग्रेवी बहुत ही टेस्टी तैयार हो। और इसे चम्मच से अच्छे से चला लेते हैं, सारा का सारा चीज़ मेल्ट होकर इस ग्रेवी में मिक्स हो जाए। और इस तरह से कंटिन्यूस हम इसे चलाते रहेंगे। ये देखिए चीज़ धीरे धीरे सारा की सारा पिघल गया है। अब मैं इसमें कुछ मसाले ऐड करूँगी। सबसे पहले हम काली मिर्च पाउडर ऐड कर देते हैं। काली मिर्च पाउडर की मात्रा आप ज़्यादा ना रखें, क्योंकि हमने सब्जियों में भी काली मिर्च पाउडर ऐड किया था। साथ में नमक लिया है, उसे भी हम यहाँ ऐड कर देंगे। इसकी मात्रा भी हमें कम रखनी है।
इस दौरान गैस की फ्लेम को आप कम ही रखें, हाई फ्लेम पर इसे बिल्कुल भी ना पकाएं, नहीं तो आपका ग्रेवी एकदम गाढ़ी हो जाएगी। ऑरिगेनो पाउडर भी है, दोबारा से हम इसमें ऐड कर देते हैं। इसकी मात्रा भी हमें कम रखनी है क्योंकि हमने सब्जियों में भी ऑरिगेनो पाउडर ऐड किया था। और चम्मच की सहायता से इसे कंटिन्यूस चलाते रहेंगे। हमें इसे ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है। इसके बाद में मैं यहाँ पर जायफल पाउडर ऐड कर देती हूँ। जायफल पाउडर डालने से यह रेसिपी बहुत ही टेस्टी तैयार होती है। और अब हम इसे अच्छे से मिला लेते हैं। और हमने जो सब्जियाँ तैयार की थी उन सबको इसमें ऐड कर देते हैं। ये देखिए, अब हम इन्हें स्पैचुला की हेल्प से अच्छे से सॉस में ऐड कर देते हैं। साथ में हमने एक कप pasta बॉईल करके रखा था, इसे भी मैं यहाँ पर ऐड कर देती हूँ। इन्हें धीरे धीरे मिक्स करेंगे। pasta हमारा टूटना नहीं चाहिए। बहुत ही अच्छी रेसिपी तैयार होती है, फटाफट तैयार हो जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और बच्चों को तो ये बहुत पसंद आती है। तो आप इसे झटपट बच्चों को बनाकर खिला सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं या आपने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और नोटिफिकेशन बेल को आप ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि वीडियो अपलोड होती ही आपको इसकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिल सके। चलिए, हमारा pasta तैयार है। अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। बहुत ही अच्छा और क्रीमी pasta हमारे यहाँ तैयार हुआ है। एकदम देखकर मुंह में पानी आ जाता है। हमने इस तरह से pasta तैयार किया है। और रेसिपी आपको अगर अच्छी लगे तो कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। देखिए, बहुत ही अच्छा pasta रेडी हुआ है। आप इस तरह की रेसिपी मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।